हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे Communication के बारे में और डेफिनेशन, इंपॉर्टेंस, एलिमेंट्स और टाइप के बारे में बात करेंगे। तो Communication सबसे इजी चैप्टर माना जाता है, लेकिन आप ये जान लीजिए अगर आप एमसीक्यू की बात करें तो उसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन Communication से ही आते हैं, क्योंकि ये ईजी माना जाता है इसलिए लोग छोड़ देते हैं। और दूसरी सबसे अच्छी बात क्या है, थोड़ा सा ये कंफ्यूजिंग होता है तो इसमें भी लोग गलती कर देते हैं। इसीलिए Communication का जब भी आप पढ़ाई कर रहे हैं Communication मैनेजमेंट के कॉन्टेक्स्ट में, तो पूरा डिटेल स्टडी करिए, अच्छे से स्टडी करिए, क्योंकि इसमें से हमें हर बार हर एक एमसीक्यू में क्वेश्चंस इसके आते ही आते हैं। कोई भी एग्ज़ाम आप दोगे उसमें Communication के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे ही। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर। तो सबसे पहले आते हैं डेफिनेशन, क्या होता है Communication। It is defined as a process of exchange of ideas, views, fact, feeling etcetera among the people to create understanding. तो Communication का सिंपल सा डेफिनेशन है कि Communication वो होता है जहाँ पे हम अपने आइडियाज़ को, अपने फैक्ट को, अपने फीलिंग को एक जगह से दूसरे जगह पे एक्सचेंज करते हैं ताकि हम अंडरस्टैंडिंग को समझ सकें और समझा सकें। मतलब कोई भी अंडरस्टैंडिंग है, कोई भी फीलिंग है, अगर हम दूसरे को समझाना चाहते हैं या फिर समझना चाहते हैं तो वहाँ पे हम Communication की हेल्प लेते हैं। तो ये होता है Communication का डेफिनेशन। अब आते हैं नेक्स्ट, Importance of Communication. क्या इंपॉर्टेंस है? तो पहला है coordination. Communication act as the basis of coordination among department activities and person in organisation. तो Communication हमारे कंपनीज में कोऑर्डिनेशन के काम आता है, ठीक है। अलग अलग डिपार्टमेंट से हमारा प्रॉपर कोऑर्डिनेशन बनता है। अगर अच्छा Communication रहता है तो अच्छा कोऑर्डिनेशन डिपार्टमेंट्स के बीच में होता है, और उससे होता क्या है, जो भी हमारी एक्टिविटीज़ हैं, जो भी हमारे लोग हैं, वो अच्छे से ऑर्गेनाइजेशन में काम कर पाते हैं। अगर Communication अच्छा नहीं है, मिसकम्युनिकेशन चीज़ें हो रही हैं, तो वहाँ पे आपका जो वर्क है वो इफ़ेक्ट होगा, ठीक है। इसीलिए Communication पे ऑर्गेनाइजेशन पे बहुत ध्यान दिया जाता है कि जो हमने बोला वो सामने वाले ने समझा कि नहीं समझा, या फिर कोई चीज़ मिसकम्युनिकेट तो नहीं हो गई। तो मिसकम्युनिकेशन से बहुत सारी चीज़ें गलत हो जाती हैं। इसीलिए Communication कोऑर्डिनेशन का एक प्रॉपर तरीका होता है, वो एक कोऑर्डिनेशन को मेंटेन करता है। नेक्स्ट आते हैं smooth working. Communication helps in smooth working of an enterprise as all organisational interaction depend on it. तो Communication जो है वो एक तरीके से कंपनी के स्मूथ वर्किंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप कम्युनिकेट ही नहीं करोगे तो कंपनी में काम कैसे कराओगे, लोगों से कैसे काम कराओगे, इंटरप्राइज कैसे चलेगा। तो सारा इंटरेक्शन Communication पे डिपेंड होता है। जिस ऑर्गेनाइजेशन में अच्छा Communication होता है वो ऑर्गेनाइजेशन भी ग्रो करती है, और मैनेजर जिनका Communication अच्छा होता है वो भी अच्छा ग्रो करते हैं। तो Communication आपका हर एक जगह पे काम आता है, क्योंकि आपके अंदर तो कोई नहीं जानता ना क्या है। जब आप कम्युनिकेट करते हो तब समझ में आता है कि आप क्या कहना चाहते हो।
नेक्स्ट आते हैं decision making. Communication act as the basis of decision making as it provide the information needed for decision making. तो Communication डिसीजन मेकिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि जब हम लोगों से कम्युनिकेट करते हैं तो उनकी राय जानते हैं और अच्छे सजेशंस, अच्छे आइडियाज़ मैनेजर्स के मन में आता है, तो उसका डिसीज़न और अच्छा हो जाता है। तो जहाँ पे Communication होता है, प्रॉपर Communication किया जाता है, वहाँ पे डिसीज़न मेकिंग बेस्ट होता है, क्योंकि आप सब कुछ अपने से नहीं कर सकते, आपको लोगों की हेल्प लेनी होती है। हाँ, आप सारा कुछ लोगों के तरफ से भी नहीं कर सकते, तो आपको सब चीज़ में से कुछ ना कुछ अच्छा निकाल के करने की ज़रूरत होती है। तो ये Communication से ही पॉसिबल होता है। नेक्स्ट आते हैं managerial efficiency. Increase managerial efficiency and its lubricants the entire organization. तो जहाँ पे जिस कम्युनि जिस मैनेजमेंट में Communication अच्छा होता है, वहाँ की वर्किंग ऑटोमेटिक अच्छी हो जाती है। वो एक लुब्रिकेंट की तरह वर्क करता है हमारे ऑर्गेनाइजेशन में और हमारे ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी बढ़ाता है। आप सोचो एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे लोग एक दूसरे से बात ही नहीं करते हैं, तो आपको लगता है वहाँ पे काम अच्छा हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। लेकिन अगर आप ऐसे इन्वायरमेंट में जाते हो जहाँ पे लोग अच्छा कम्युनिकेट करते हैं और एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं Communication के थ्रू, तो वहाँ पे ऑटोमेटिक लोगों का काम करने में मन लगता है और लोग खुशी से वर्क करते हैं। भाई सिंपल सी बात है, आप अगर अपने फ्रेंड्स के साथ किसी कोई भी काम कर रहे हो तो हो सकता है वो ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से कर लो, अगर अनजान लोगों के साथ करने के लिए कहा जाए तो थोड़ा सा आपको दिक्कत होती है, ठीक है। तो इसीलिए ऑर्गेनाइजेशन में भी Communication का बड़ा इंपॉर्टेंस है। वहाँ पे भी Communication को इस तरीके से बनाया जाता है ताकि लोग अपना बेस्ट दे सकें। नेक्स्ट है promote cooperation. Promotes cooperation and industrial peace as the two way of communication. तो किस तरीके से कोऑपरेशन प्रमोट होता है जब Communication दो टू वे में होता है। टू वे का मतलब क्या हुआ कि हम भी बोल रहे हैं और सामने वाला भी बोल रहा है। इफेक्टिव Communication का मतलब नहीं होता खाली वन वे Communication हो, खाली मैं बोलता रहूँ आप सुनते रहिए। जब हम बोल रहे हैं आप भी बोल रहे हैं तो इसका मतलब टू वे Communication. तो टू वे Communication कंपनी में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में टू वे Communication को बहुत प्रमोट किया जाता है। क्यों? उससे कोऑपरेशन कंपनी में बढ़ता है। लोग अपने आप को बेस्ट समझते हैं कि हाँ चलो कम से कम कंपनी हमसे पूछती तो है, ऐसा नहीं है सारा चीज़ कंपनी हमारे ऊपर आके थोप देती है। इसीलिए हर एक कंपनी टू वे Communication पे वर्क करना चाहता है। तो टू वे Communication से ऑर्गेनाइजेशन का कोऑपरेशन लेवल जो है वो एक अच्छे हाइट तक पहुँच जाता है। नेक्स्ट आते हैं Element of Communication. तो एलिमेंट्स जिस ऑर्डर में उस ऑर्डर में आपको लर्न करना है और इसी ऑर्डर में एग्जाम में भी लिखिएगा। बहुत छोटे में इसको दिया गया है तो समझने की कोशिश करिए। पहला है sender. It refers to a person who convey his thought और आइडिया टू द रिसीवर। तो सेंडर कौन होता है? जो अपना Communication सामने वाले से कहने जा रहा है। मतलब अगर मैं आपसे कुछ बोलने जा रहा हूँ तो मैं सेंडर हूँ।
उसके बाद है message. It is a contact of idea, feeling, suggestion, order, intent to be communicated. Message का मतलब सिंपली मैसेज जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, ठीक है। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो ये जो ये जो मैं बोल रहा हूँ ये सब मैसेज में आएगा और मैं हो गया सेंडर। उसके बाद है encoding. It refers to the process of converting the message into communication symbol such as word, picture. अब मैं आ, कोई भी चीज़ कहना चाहता हूँ तो मैंने वर्ड के थ्रू उस चीज़ को एक्सप्लेन मैं कर रहा हूँ, या फिर मैं पिक्चर दिखा के वो चीज़ एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो उसको इनकोडिंग कहते हैं। मतलब मैं किस तरीके से मैसेज किस फॉर्म में आपको दे रहा हूँ, वर्ड के फॉर्म में दे रहा हूँ या फिर मैं आपको पिक्चर के फॉर्म में दे रहा हूँ, तो उसको इनकोडिंग कहते हैं। अब आते हैं media. It is a path through which the encoded message is transmitted to receiver through a face to face interaction. तो जैसे सेंडर हो गया मैं, मैसेज हो गया जो मैं आपको कहना चाहता था, मतलब मैं आपको Communication पढ़ाना चाहता था, ये मेरा मैसेज था। और इनकोडिंग में क्या हुआ, मैंने पीपीटी में बना के दिया आपको, वर्ड्स के फॉर्म में उसको लिख के दिया हुआ है, वर्ड्स के फॉर्म में मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो ये इनकोडिंग हो गया। मतलब जो पीपीटी है वो एक तरीके का इनकोडिंग हो गया, वर्ड्स जो हो गया वो इनकोडिंग हो गया कि हमने अपने अपने नॉलेज को वर्ड में इनकोड कर दिया। और जो मोबाइल के थ्रू आप पढ़ रहे हो, ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम लोग मीडिया, ठीक है। इंटरनेट का यूज़ कर रहे हो, ये भी मीडिया हो गया। Mobile phone, phone call, interaction, face to face interaction, ये सारा मीडिया होता है, ठीक है। मतलब किसके थ्रू वो Communication जा रहा है, तो आपका मेरा Communication किसके थ्रू जा रहा है, इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन के थ्रू, तो ये हो गया मीडिया। अब आते हैं नेक्स्ट डिकोडिंग। डिकोडिंग क्या है, it is the process of converting encoding symbols of the sender. अब आप उसको समझ रहे हो, अपने लैंग्वेज में उसको समझ रहे हो, तो ये हो गया डिकोडिंग। उस लैंग्वेज को जो मैं आपको समझा रहा हूँ उसको आप समझने की कोशिश कर रहे हो, तो ये हो गया डिकोडिंग। रिसीवर कौन हो गया, it refers to the person who receive the communication to the sender. तो जितने लोग भी ये वीडियो देख रहे हैं वो सब हमारे रिसीवर हो गए। अब फीडबैक में क्या हो गया, it includes all those action of the received indicating that he has received and understood the message of sender. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आपने कमेंट में लिख दिया हाँ ये वीडियो अच्छा था, या फिर ये वीडियो एकदम बेकार था, या फिर आपने लाइक का बटन लगा दिया। तो ये सब क्या है, एक तरीके का फीडबैक है। आप मेरा Communication लेने के बाद आपने मुझे फीडबैक दे दिया। उसके बाद क्या है, नॉइस। नॉइस क्या हो सकता है, जो हमारे Communication को जो चीज़ें ख़राब कर रही हैं, अगल बगल जो नॉइस होती हैं जो हमारे Communication को प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं, वो हो गई नॉइस। तो नॉइस भी Communication के पूरे डायग्राम में अगल बगल होता है।
नेक्स्ट आते हैं Types of Communication. Communication जो होता है दो तरीके का होता है, एक होता है फॉर्मल, एक होता है इनफॉर्मल। फॉर्मल में दो टाइप्स होते हैं, वर्टिकल, हॉरिजेंटल। तो वर्टिकल में क्या होता है, वर्टिकल में होता है upwards from subordinate to superior, मतलब सबऑर्डिनेट कुछ अपने सुपीरियर को कहना चाहता है फॉर्मल तरीके से, मतलब अपने सीनियर को, खाली अपने सीनियर को, उसके सीनियर को नहीं, अपने एक सीनियर को, मतलब अपने स्केलर चेन को फॉलो करते हुए अपने शेयर, अपने सीनियर को कुछ कह रहा है, तो वो हो गया अपवर्ड Communication जो कि वर्टिकल में आता है, ठीक है। और डाउनवर्ड में क्या आएगा, सुपीरियर टू सबऑर्डिनेट, एक सुपीरियर अपने सबऑर्डिनेट से कुछ कहना चाहता है, ठीक है। तो सबऑर्डिनेट टू his superior में क्या आ सकता है, एक सबऑर्डिनेट अपने सुपीरियर को क्या कर सकता है, अपना जो भी सजेशंस है वो दे सकता है, ठीक है, अपना हेल्प मान सकता है। तो ये सब चीज़ें अपवर्ड Communication पे आएगी। अब डाउनवर्ड Communication में क्या आएगा, ऑर्डर्स आ सकते हैं, ठीक है, आपको गाइडेंस आ सकता है। तो ये सब आ गया एग्जाम्पल डाउनवर्ड Communication का। नेक्स्ट आते हैं हॉरिजेंटल Communication क्या होता है, जब सेम डिपार्टमेंट के लोग बात करते हैं आपस में, मतलब एक सेल्स मैनेजर दूसरे परचेज मैनेजर से बात कर रहा है, दोनों सेम डिपार्टमेंट के लोग हैं, आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो उसको हम बोलेंगे हॉरिजेंटल Communication. अब आते हैं इनफॉर्मल Communication. इनफॉर्मल Communication क्या होता है, इसको ग्रेप वाइन Communication कहते हैं। ग्रेप वाइन क्यों कहा गया है, जैसे ग्रेप्स होते हैं, कहीं पे भी ग्रेप्स निकल जाता है, वो Communication कहीं से भी चला जाता है, मतलब ये एक तरीके का इनफॉर्मल Communication होता है। यहाँ पे कोई आपको स्केलर चेन फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने सीनियर के सीनियर के सीनियर से बात कर सकते हैं, और जो एकदम सीनियर है वो एकदम रूट लेवल के एम्प्लॉय से बात कर सकता है, लेबर से जाके बात कर सकता है। यहाँ पे इनफॉर्मल Communication में एक कंपनी में एक इनफॉर्मल Communication का माहौल बन जाता है। यहाँ पे हम किसी को भी as a family member, as a friend treat करने लगते हैं, तो उसको हम इनफॉर्मल Communication कहते हैं। Thank you.